हेलो वेलकम गाइस, स्वागत है आप सबका। तो अभी हम देखते हैं कि financial froud अगर हमारे साथ हो गया है तो हम क्या करें, क्या स्टेप लें, क्या हमारा पैसा वापस आएगा कि नहीं आएगा। इन चीज़ों में हम बात करेंगे कि कैसे हमारा पैसा वापस आ सकता है या नहीं आएगा, तो क्या क्या रीज़न हो सकता है या क्या चीज़ें हम कर सकते हैं अगर financial froud हुआ है तो। अच्छा, financial froud मैं एक बार एक्सप्लेन कर देता हूँ क्या होता है कि जैसे मान लो हमने हमसे क्या हो ऑनलाइन धोखाधड़ी हो जाए, किसी ने बोला कि हम आपके अकाउंट में पैसा भेज रहे हैं और आप आपको हम एक लिंक दे रहे हैं, उस पर क्लिक करके आप कर दीजिए और हमारा हमारा पैसा आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो ये क्या होता है, financial froud होता है। और जैसे मान लो या फिर क्या हुआ कि किसी ने बोला कि आप ओटीपी बता दो, आजकल ओटीपी फ्रॉड बहुत ज़्यादा चल रहे हैं, ठीक है। तो ये भी चीज़ है कि आप ओटीपी किसी को ना बताओ। लेकिन financial froud में ऐसे भी होता है कि आपने कोई भी सामान ऑर्डर किया, सामान बुकिंग वाला भी ऑर्डर में होता है, लेकिन अभी मैं फाइनेंशियल की बात कर रहा हूँ, फाइनेंशियल में क्या-क्या चीज़ें होनी है, ठीक है। तो मान लो अगर आपके साथ हो गया है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, मैं यहाँ पे दे दूंगा कि यहाँ पे साइबर क्राइम पोर्टल का लिंक, और आप वहाँ पे जाके सबसे पहले साइबर क्राइम रिपोर्ट करें। भले से आप ये मत सोचिए कि लोग क्या कहेंगे, जो भी होगा सोचेंगे, ये सारी चीज़ें आपको नहीं सोचनी है, ठीक है। आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको जाके साइबर क्राइम पे रिपोर्ट करनी है कि ये, ये चीज़ मेरे साथ हुआ है। और उसके साथ साथ अगर आपका पैसा लॉस हो गया है, दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार जो भी हुआ है, ठीक है, तो सबसे पहले आपको क्या क्या करना है, आप जिस भी अकाउंट से ऑनलाइन उनको भेजे थे या जो भी नाम शो हुआ था उसका यूपीआई आईडी या फिर अकाउंट नंबर, एनीथिंग जो भी चीज़ें थी, उन सारी चीज़ों को आप निकालो और निकालने के बाद क्या करो, कॉन्टैक्ट करने की कोशिश करो, ठीक है। बाकी आपने साइबर क्राइम पे रिपोर्ट कर दिया, वो अच्छी बात है, ठीक है। और उसके बाद क्या करो, अगर आपका 24 घंटा हुआ है, 24 घंटे से कम का टाइम हुआ है पैसा भेजे हुए और आपको लग गया कि आपके साथ फ्रॉड हो रहा है, तो आप सबसे पहले तुरंत फ़ोन पे को कॉन्टैक्ट में जाइए और उसको साइबर क्राइम रिपोर्ट करिए, ठीक है। और जैसे ही आप उसको साइबर क्राइम रिपोर्ट करेंगे तो फ़ोन पे क्या करेगा, उस चीज़ को होल्ड कर देगा पैसा। और जैसे ही पैसा होल्ड हो जाएगा तो पैसा वो व्यक्ति नहीं निकाल सकता चाहते हुए भी, उसके उसका अकाउंट ही ब्लॉक हो जाएगा, ठीक है, जब तक वो आपका पैसा आपको लौटाएगा नहीं, ठीक है। या बैंक ऑलरेडी आपके पैसे को ट्रांसफ़र कर देगी आपके अकाउंट में, लेकिन ये तभी सीन होगा जब 24 घंटे से कम हुआ है। तो अब बात करते हैं कि अगर 24 घंटे से ज़्यादा हो गया है, 48 घंटे हो गए हैं या उससे ज़्यादा हो गया है तो क्या करें। तो करना क्या है, आपको national cyber national cyber crime portal है, आपको वहाँ पे जाके रिपोर्ट करना है। आपने ऑलरेडी कर दिया है, वहाँ पे आप अपने स्टेटस को चेक करना है कि क्या हो रहा है, ठीक है। उसके बाद जब आपका रिपोर्ट आएगा तो आपके आ, आपको आपके थाने में बुलाएंगे या फिर कॉल आएगा उसकी तरफ से कि हाँ क्या क्या हुआ था, तो आप क्या करना चाह रहे हैं, तो आप वहाँ से जाके कर सकते हैं। लेकिन बहुत सारे लोग क्या करते हैं, ऑनलाइन बोलते हैं कि आपका सारा पैसा वापस आ जाएगा, कि हम एक वकील करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे और आपका पैसा वापस आ जाएगा, ठीक है। तो इन सब चीज़ों में भी ना पड़े, क्योंकि ऑलरेडी आपके साथ एक फ्रॉड हो चुका है, तो दोबारा फ्रॉड ना हो, आप उस पैसे को भूल जाएं, सिंपल सी बात है। अगर भूल जाएं, अगर आप चाहते हो तो फिर उस पर आगे इन्वेस्टिगेशन करवाएं। अगर आपके पास है कि हम खर्च कर देंगे पैसा, बहुत ज़्यादा अमाउंट में पैसा हो तो दो चार दस हज़ार और खर्च करके आप वकील वगैरह करके या फिर साइबर क्राइम से कांटेक्ट करके, साइबर क्राइम पोर्टल से आप साइबर क्राइम ब्रांच में हर एक क्षेत्र में, हर एक एरिया में साइबर क्राइम सेल खुला हुआ है, ठीक है, आप जा सकते हैं सर्च करके online.